Hello everyone, jharkhand live के यूट्यूब चैनल में आप सबका यहाँ पर स्वागत है। हम यहाँ पर आज से jharkhand gk का मास्टर क्लास सीरीज जो है वो शुरू कर रहे हैं, जो कि विभिन्न प्रतियोगिताओं परीक्षाओं के लिए यहाँ पर प्रतियोगिता परीक्षा जितने सारे भी झारखंड के होते हैं, जैसे jssc का होता है, jpsc का होता है, JTET का होता है, झारखंड पुलिस का होता है। तो ये सब सारे कंपटीशन एग्जामिनेशन के लिए यहाँ पर जो है वो ये क्वेश्चन जो है बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। ठीक है, तो हम यहाँ पर आज से जो मास्टर क्लास सीरीज जो है वो शुरू कर रहे हैं और ये लगातार डेली जो है कंटिन्यूअस बेसिस पे डेली हर एक वीडियो जो है वो आपके सामने यहाँ पर मैं लेकर आऊँगा। तो आज से यहाँ पर हम लोग jssc का जो है वो पहला सेट करेंगे और इसी इस तरह से डेली हम लोग जो है वो डेली एक एक सेट हम लोग करेंगे क्वेश्चन आंसर, और jssc के विभिन्न का जो प्रतियोगिता परीक्षा है उसकी हम तैयारी करेंगे। यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन के आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है, और आपको इसके बताना है पहले आंसर, उसके बाद फिर मैं उसका सही आंसर बताऊंगा। ठीक है, और आपको कितने, आपके कितने सही होते हैं, आपके कितने गलत होते हैं, आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। ठीक है, तो अगर आप jharkhand LIVE चैनल में अगर सबसे पहले अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिए, ताकि आगे का जो भी डेली अपडेट्स आएगा तो आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो हम यहाँ पर झारखंड से और भी जो नोटिफिकेशन होते हैं जॉब्स वगैरह के या जो भी अपडेट्स होते हैं वह हम यहाँ पर लेकर आते हैं। तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और इस वीडियो को SHARE कर दीजिए अधिक से अधिक, ताकि दो आपके दोस्त जो है वो साथ में पढ़ सके। आप ग्रुप में स्टडी करिए, ग्रुप में स्टडी करने से आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। तो चलिए आज का हम यहाँ जो सेट है वो शुरू करते हैं, जो एक कुछ मल्टीपल एमसीक्यू जो है वो हम यहाँ पर शुरू कर रहे हैं, एमसीक्यू जो है वो शुरू करते हैं। तो चलिए हम आज शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन जो है वो, पहला सेट का पहला क्वेश्चन जो है वो, प्राचीन काल में गुप्त शासकों एवं गौर शासकों के किस राजवंश ने सबसे अधिक समय तक राज किया? तो पहला ऑप्शन है शशांक, दूसरा ऑप्शन है नागवंश, तीसरा ऑप्शन है सिंहभूम, चौथा ऑप्शन है मानभूम। तो आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, उसके बाद फिर मैं आपको आंसर बताऊंगा। आप चेक करिएगा आपके कितने सही और कितने गलत होते हैं। तो जल्दी से कमेंट करिए नीचे। तो इसका सही जो आंसर होगा वो आपका होगा शशांक। इसका जो होगा वो क्या होगा, सही इसका आंसर होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं। झारखंड मुख्यतः कौन से वन क्षेत्र से मिलकर बने हैं? तो संथाल परगना से मिलकर बना है, छोटा नागपुर पठार से मिलकर बना है, उपरोक्त में से दोनों से मिलकर बना है, या इनमें से किसी से भी नहीं मिलकर बना है। तो जल्दी जल्दी आप कमेंट करिए नीचे कमेंट बॉक्स में और आप चेक करिए कि कितना आपका सही होता है। तो जल्दी से कमेंट करिए।
आपका सही आंसर जो है वो आपका यहाँ पर उपरोक्त में से दोनों है ये, ठीक है। सी नंबर जो है इसका वो सही आंसर है, ठीक है। छोट संथाल परगना और छोटा नागपुर पठार दोनों से मिलकर जो है वो झारखंड जो है क्षेत्र, झारखंड राज्य जो है वो बना हुआ है। तो अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन में आपका यहाँ पर है, मध्यकाल में सर्वप्रथम मुख्य राजवंश कौन कौन से थे? तो पहला है यहाँ पर नागवंश, दूसरा है रक्सेल वंश, तीसरा है सिंह वंश या उपरोक्त में से सभी, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो उपरोक्त में से सभी। आपको आंसर करना है इसका, जल्दी से आंसर करिए। तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त में से सभी, ठीक है। तो ये सभी जो है वो महत्वपूर्ण राजवंश रहे हैं। हमारा चौथा नंबर जो क्वेश्चन है, मध्यकाल में सिंहभूम में किस वंश का शासन था? तो मध्यकाल में सिंहभूम में किस वंश का शासन था? तो पहला है आपका ऑप्शन सिंह वंश, दूसरा है नागवंश, तीसरा है मानवंश या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो आपको का जल्दी जल्दी आंसर दीजिए आप। तो इसका सही आंसर जो होगा वो आपका यहाँ पर क्या होगा, आपका ये सिंह वंश जो है वो उसका यहाँ पर शासन था सिंहभूम में, ठीक है। अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं, मानभूम में किस वंश का शासन था? ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, कसी लिखा गया किस होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मानभूम में किस वंश का शासन था? मानवंश का, सिंह वंश का, चेरो वंश का या नागवंश का? तो आपको जल्दी जल्दी बताइए आप आंसर। तो इसका सही आंसर जो होगा वो आपका होगा मानवंश, ठीक है। आपका सही आंसर जो है वो मानवंश। चलिए हम अगले क्वेश्चन में चलते हैं, छठे नंबर में, पलामू में किस वंश का शासन था? चेरो वंश का, छोटा नागपुर वंश का, रातुर राजा का या फिर नाग वंश का? ठीक है, आपको जल्दी जल्दी आंसर करना है। ये सब थोड़ा इजी आपके लिए हो सकते हैं, अभी शुरुआत है तो हम धीरे धीरे जो है वो आ, इसमें क्वेश्चन जो है वो ऐड होते जाएंगे, डिफिकल्ट अभी आते आते जाएंगे क्वेश्चन। तो हम अभी शुरुआत कर रहे हैं, अब शुरुआत नीचे से हम ऊपर तक चले चलते चलेंगे, ठीक है। तो आपको जल्दी आंसर बताइए इसका। तो इसका सही आंसर है चेरो वंश, ठीक है। इसका सही आंसर जो है वो क्या है, चेरो वंश। तो चलिए हम अगले क्वेश्चन में चलते हैं, ढालभूम में किस वंश का शासन था? चेरो वंश का, नाग वंश का, ढाल वंश का या रक्सेल वंश का? बहुत ही आसान प्रश्न है, जल्दी से आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर जो है वो इसका क्या होगा, ढाल वंश जो है वो इसका सही आंसर होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं, छोटा नागपुर में सबसे अधिक समय तक राज करने वाला कौन सा वंश था? ठीक है, तो सिंह सिंह वंश था, रक्सेल वंश था, ढाल वंश था या नाग वंश था? आपको जल्दी से आंसर बताना है।
तो इसका सही आंसर जो है वो आपका होगा क्या? नागवंश। इसका सही आंसर जो है वो क्या है? नागवंश जो है इसका सही आंसर है। हम फिर अगले क्वेश्चन में चलते हैं। चलिए नौवें नंबर क्वेश्चन में, सल्तनत काल में झारखंड के सिंहभूम पर हमला किसने किया था? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन है चेरवंश राजा द्वारा, बीरभूम के राजा द्वारा, पोरहाट के सिंहवंशी राजा द्वारा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जल्दी से आप आंसर करिए कमेंट बॉक्स में, इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा। तो इसका सही आंसर जो है वो बीरभूम के राजा द्वारा। तो सल्तनत काल में झारखंड के सिंहभूम पर हमला किसने किया था? बीरभूम के राजा द्वारा जो है यहाँ पर हमला किया गया था। चलिए दसवें नंबर क्वेश्चन में हम चलते हैं यहाँ पर। सल्तनत काल में झारखंड के हजारीबाग पर हमला किसने किया था? तो पहला आपका ऑप्शन है अकबर के सेनापति बरम खान, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक के सेनापति मलिक बया या फिर छज्जू मलिक। तो आप जल्दी से आंसर करिए, इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? तो इसका सही आंसर जो है वो मोहम्मद बिन तुगलक के सेनापति मलिक बया जो है वो इसका सही आंसर होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन में। सल्तनत काल में झारखंड के संथाल परगना में किसने हमला किया था? सल्तनत काल में झारखंड के संथाल परगना में किसने हमला किया था? मलिक बया ने, उड़ीसा के साथ सब कपिलेंद्र गणपति, बख्तियार खिलजी या फिरोज तुगलक। इनमें से किसने हमला किया था संथाल परगना में? ठीक है, आपको सही आंसर बताना है, जल्दी से कमेंट करिए। तो आपका सही जो आंसर होगा इसका यहाँ पर होगा उड़ीसा के जो सब कपिलेंद्र गणपति थे वो यहाँ पर वो हमला किए थे। अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं बारह नंबर में। उड़ीसा के किस शासक ने तेरहवीं सदी में झारखंड का शासक घोषित किया था? उड़ीसा के किस शासक ने तेरहवीं सदी में झारखंड का शासक घोषित किया था? पहला है ऑप्शन है काशीनाथ सिंह, दूसरा है अर्जुन सिंह, तीसरा जो है वो हंसराज देव और चौथा जो है वो जय सिंह देव। तो आपको सही आंसर बताना है, जल्दी से बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। तो इसका सही आंसर जो है वो है आपका जय सिंह देव। ठीक है, आपका सही आंसर जो है वो क्या है? जय सिंह देव। तो चलिए हम अगले क्वेश्चन में चलते हैं फिर यहाँ पर तेरह नंबर क्वेश्चन में। तो खान देश का शासक कौन था? क्वेश्चन पूछा जा रहा है खान देश का शासक कौन था? आदिल शाह टू, फनी मुकुट राय, कपिलेंद्र गज गजपति और चौथा जो है वो फिरोज तुगलक। तो इनमें से खान देश का शासक कौन था? आपको कमेंट बॉक्स में जल्दी से आंसर दीजिए और आप चेक करिएगा आपका कितने सही और आपके कितने गलत होते हैं।
तो इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा? आदिल शाह टू जो है इसका सही आंसर है। ठीक है, अगले क्वेश्चन में चलते हैं, चौदह नंबर क्वेश्चन में, मराठों का हमला झारखंड में कब से कब तक चला? ठीक है, मराठों का हमला झारखंड में कब से कब तक चला? सत्रह सौ बयालीस से सत्रह सौ अट्ठासी तक, सत्रह सौ इकतालीस से अठारह सौ तीन तक, सत्रह सौ पचपन से लेकर सत्रह सौ बानवे तक, सत्रह सौ अंठावन से लेकर सत्रह सौ निन्यानवे तक। तो यहाँ झारखंड में मराठों ने हमला कब से कब तक चला था, मतलब युद्ध चला था मराठों का, तो वो यहाँ पर कब तक चला था? आपको सही आंसर देना है यहाँ पर, जल्दी से बताइए आंसर। तो इसका सही आंसर जो होगा वो सत्रह सौ इकतालीस से अठारह सौ तीन ईस्वी में, जो ये यहाँ पर इन्होंने हमला किया था मराठों ने। फिर उसके बाद पंद्रह नंबर क्वेश्चन में चलते हैं, झारखंड में अंग्रेजों का पूरी तरह शासन कब स्थापित हो गया था? झारखंड में अंग्रेजों का पूरी तरह शासन कब स्थापित हुआ था? अठारह सौ पैंतीस ईस्वी में, अठारह सौ बयालीस ईस्वी में, अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में, अठारह सौ तीस ईस्वी में। आपको सही आंसर बताना है, जल्दी से बताइए कि इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। तो इसका सही आंसर जो है वो जल्दी से लिखिए आप, क्या होगा इसका सही आंसर? हाँ, तो इसका सही आंसर जो है वो अठारह सौ क्या है, सैंतीस है ये। ठीक है, अठारह सौ सैंतीस में जो है वो झारखंड में अंग्रेजों का पूरी तरह शासन स्थापित हो गया था। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, सोलह नंबर क्वेश्चन में, संथाल विद्रोह कब हुआ था? अठारह सौ पचपन या छप्पन ईस्वी में हुआ था, अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ ईस्वी में हुआ था, सत्रह सौ पचासी छियासी में हुआ था या अठारह सौ छप्पन संतावन में हुआ था? आपको जल्दी सही आंसर बताना है, बताइए सही आंसर इसका क्या होगा। तो इसका सही आंसर जो है वो जल्दी से बताइए। तो इसका सही आंसर जो है वो क्या है, अठारह सौ छप्पन संतावन जो है वो आपका क्या है यहाँ पर, ये सॉरी सॉरी इसका इसका सही आंसर जो होगा आपका होगा अठारह सौ पचपन से छप्पन ईस्वी जो है वो आपका सही यहाँ पर आंसर होगा। ठीक है, उसके बाद हम अगले क्वेश्चन में चलते हैं, सत्रह नंबर में, मुंडा उलगुलान बिरसा या मुंडा उलगुलान या बिरसा का आंदोलन कब हुआ था? अठारह सौ बीस इक्कीस ईस्वी में, अठारह सौ सड़सठ या अड़सठ ईस्वी में, अठारह सौ सैंतीस या अड़तीस ईस्वी में, अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ ईस्वी में। आपको सही आंसर बताना है, जल्दी से बताइए कि मुंडा या फिर बिरस उलगुलान या बिरसा का आंदोलन कब हुआ था। तो इसका सही आंसर जो है वो जल्दी से बताइए क्या होगा। इसका सही आंसर जो है वो अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ ईस्वी में जो है वो यहाँ पर हुआ था, उलगुलान या बिरसा मुंडा का आंदोलन। ठीक है, अगले हम क्वेश्चन में चलते हैं, अठारह नंबर क्वेश्चन में, झारखंड का शाब्दिक अर्थ क्या है? वन प्रदेश है, झाड़ प्रदेश है, जल प्रदेश है या थल प्रदेश है? बहुत ही आसान सवाल है, आप जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा।
बहुत ही आसान सवाल है, जल्दी से इसका आंसर दीजिए, क्या होगा? तो इसका सही आंसर जो है वो क्या है आपका, ये वन प्रदेश होगा। इसका झार झारखंड का जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या है, वन प्रदेश है। ठीक है, अगले क्वेश्चन में चलते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन में। झारखंड क्षेत्र के सबसे झारखंड क्षेत्र के सबसे उल्लेख सबसे पहले उल्लेख किस साहित्य में मिलता है? झारखंड क्षेत्र का सबसे पहले उल्लेख किस साहित्य में मिलता है? तो पहला ऑप्शन है मराठा ब्राह्मण में, तमिल ब्राह्मण में, गुजराती ब्राह्मण में या ऐतरेय ब्राह्मण में। आपको सही आंसर बताना है, जल्दी से बताइए। झारखंड क्षेत्र का सबसे पहले उल्लेख किस साहित्य में मिलता है? जल्दी से बताइए इसका आंसर। तो इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा, ऐतरेय ब्राह्मण में जो झारखंड क्षेत्र का सबसे पहले उल्लेख मिलता है। तो अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं फिर बीस नंबर में, ऐतरेय ब्राह्मण में किस नाम से झारखंड का उल्लेख है? झारखंड में झारखंड का जो है वो ऐतरेय ब्राह्मण में किस नाम से उल्लेख है? पहला पुंडरीक, दूसरा है जो पुंड पुंड्र या पुंड्र, ठीक है, या तीसरा जो है वो कुकुट, या चौथा जो है वो कोकरा। इसमें ऐतरेय ब्राह्मण में किस नाम से झारखंड को झारखंड को पुकारा गया है या उसका उल्लेख है? तो जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो बीस नंबर का जल्दी बताइए कोई आंसर क्या होगा इसका, जल्दी से बताइए। तो इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा आपका, पुंड्र जो है वो आपका क्या होगा, इसका सही आंसर होगा। बी नंबर जो है वो आपका सही आंसर है। इक्कीसवें नंबर पर चलते हैं हम क्वेश्चन में। इक्कीसवें नंबर क्वेश्चन में बोल रहा है वायु पुराण में झारखंड को किस नाम से जाना जाता है? वायु पुराण में झारखंड को किस नाम से जाना जाता है? कांकजोल से, कुकुड़लट से, मुरुंड या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपको सही आंसर बताना है, जल्दी से बताइए इसका आंसर जो है वो क्या होगा। जल्दी से बताइए इसका आंसर जो है वो क्या होगा। वायु पुराण में झारखंड को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा, मुरुंड होगा। ठीक है, मुरुंड जो होता है उसका क्या होगा यहाँ पर आपका इस नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन चलते हैं हम बाईसवें नंबर क्वेश्चन में। विष्णु पुराण में झारखंड को किस नाम से जाना जाता है? विष्णु पुराण में झारखंड को किस नाम से जाना जाता है? मुंड से, मुरुंड से, कुकुट से या कोकरा से नाम से। ठीक है, तो आपको जल्दी से आंसर बताना है, जल्दी से बताइए आंसर। कमेंट बॉक्स पे लिखिए, आप चेक करिए कि आपका कितना सही होता है और कितना गलत होता है। एक पेज में आप ले लीजिए और इस पेज में लिखिए कि आपका कौन सा नंबर जो है वो सही है, आपका कौन सा नंबर क्वेश्चन जो है वो आपका गलत है। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपका जीके जो है वो कितना स्ट्रांग है। तो इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा, इसका सही आंसर बताइए जल्दी से क्या होगा इसका।
जो मुंड है उसका ये ए नंबर जो है वो आपका आंसर सही होगा यहाँ पर। ठीक है, विष्णु पुराण में झारखंड को किस नाम से जाना जाता है? मुंड नाम से जाना जाता है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं हम तेईसवें नंबर क्वेश्चन में। भागवत पुराण में झारखंड किस नाम से उल्लेख है? ठीक है, भागवत पुराण में झारखंड किस नाम से उल्लेख है? पहला है जल प्रदेश, दूसरा है पुंड प्रदेश, तीसरा है थल प्रदेश और चौथा जो है वो किकट प्रदेश। तो किस प्रदेश नाम से उल्लेख है आपको बताना है आंसर, जल्दी से बताइए आंसर इसका क्या होगा। भागवत पुराण में किस नाम से इसमें उल्लेख है? तो इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा, जल्दी से बताइए। इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा? किकट प्रदेश होगा। ठीक है, इसका सही आंसर जो होगा क्या होगा? किकट प्रदेश होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन में चलते हैं चौबीसवें नंबर क्वेश्चन में। महाभारत में झारखंड को क्या कहा गया है? महाभारत में झारखंड को क्या कहा गया है? नागदेव, पुंडरिक देश, मत्स्य देश, गंधर्व देश। महाभारत में झारखंड को क्या कहा गया? आपको सही आंसर इसका बताना है, जल्दी से बताइए। चौबीस नंबर क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या होगा? बी नंबर जो है वो सही होगा, पुंडरिक देश। ठीक है, महाभारत में झारखंड को क्या कहा गया है? पुंडरिक देश कहा गया है। अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं पच्चीसवें नंबर क्वेश्चन में। महाभारत में झारखंड का दूसरा नाम क्या कहा गया था? वो इसके पहले वाला ऑप्शन जो है वो देखिए, वो पहला नाम था वो। महाभारत में झारखंड को क्या कहा गया था? पहला नाम था पुंडरिक देश। फिर दूसरा नाम जो था वो क्या कहा गया था? नागदेश, पुंडरिक देश, पशुभूमि या कलिंग देश। आपको इसका सही आंसर बताना है, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा सी नंबर, पशु भूमि। ठीक है, क्या कहा गया था? दूसरा नाम जो था वो क्या था? पशु भूमि नाम था। अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं छब्बीस नंबर क्वेश्चन में। छब्बीसवें नंबर में समुद्रगुप्त की प्रथम प्रशस्ति में झारखंड को क्या कहा गया है? ठीक है, समुद्रगुप्त की जो प्रथम प्रशस्ति में झारखंड को क्या कहा गया है? कुकुट प्रदेश कहा गया है, पुंड्र प्रदेश कहा गया है, किकट प्रदेश कहा गया है या मुरुंड देश कहा गया है? आपको सही आंसर बताना है, जल्दी से बताइए कि समुद्र समुद्रगुप्त की प्रथम प्रशस्ति में झारखंड को क्या कहा गया है। इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा, जल्दी से बताइए। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर जो है वो डी, ठीक है, मुरुंड देश कहा गया है। ठीक है, अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं सत्ताईसवें नंबर में, वो है पूर्व मध्यकालीन संस्कृत साहित्य में झारखंड को किस नाम से पुकारा गया है? तो पहला ऑप्शन जो है पुंडरिक प्रदेश, दूसरा जो है वो कलिंग देश, तीसरा जो है वो कुकुट प्रदेश या चौथा जो है मुरुंड प्रदेश। तो आपको सही है इसका आंसर जो है वो बताना है, जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स में।
और वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किए तो दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ताकि उन लोग भी साथ में जो है आप साथ में मिलकर पढ़ाई करिए। ग्रुप स्टडी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, तो आप ग्रुप में शेयर कर दीजिए और ग्रुप स्टडी किया करिए, ठीक है। इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदे होगा आपको। तो वीडियो को शेयर कर दीजिए जल्दी जल्दी से अपने दोस्तों के साथ। जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा। इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा, जल्दी से बताइए। तो इसका सही आंसर जो है वो कलिंग देश कहा गया, पुकारा गया है, ठीक है। इसका जो बी नंबर है वो सही आपका आंसर है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, अट्ठाईसवें नंबर में। तेरहवीं सदी में झारखंड का जिक्र कहाँ पर मिलता है? तेरहवीं सदी में झारखंड का जिक्र कहाँ पर मिलता है? स्वर्ण पत्र में मिलता है, पाषाण काल में मिलता है, महाभारत काल में मिलता है या ताम्रपत्र में मिलता है? ताम्रपत्र, ठीक है। इसका सही आंसर आपको बताना है क्या होगा, जल्दी से बताइए, आसान से सवाल है। तो इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा, डी नंबर होगा, ताम्रपत्र, ठीक है। आपका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा, ताम्रपत्र जो होगा वो सही आंसर होगा। उनतीस नंबर क्वेश्चन में हम चलते हैं। चीनी यात्री फाह्यान की कौन सी पुस्तक में झारखंड की व्याख्या है? चीनी यात्री जो फाह्यान आया था वो झारखंड, तो उसकी उस पुस्तक में झारखंड की व्याख्या कौन सी पुस्तक में, ठीक है। तो तुजू के बाबरी में, तुजू के जहांगीरी में, फोको कवि में या बाबरनामा में? आपको सही आंसर इसका बताना है कि कौन से पुस्तक में इसकी व्याख्या है की थी, जल्दी से बताइए। अगर वीडियो पसंद आ रहा होगा आपको तो लाइक कर लीजिए, ठीक है। लाइक करिए, शेयर भी करिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ताकि आपको अपडेट्स जो है वो अगले वीडियो की आपको मिलता रहेगा। तो इसका आंसर जल्दी से बताइए क्या होगा। इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा आपका, फोको कवि। ये जो है वो आपका क्या है, सही आंसर है। इस पुस्तक में झारखंड की व्याख्या की थी। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, तीसवें नंबर क्वेश्चन में। फोको कवि, कवि होगा यहाँ पर, ठीक है। फोको कवि में किस नाम से छोटा नागपुर चर्चित है? ठीक है, छोटा नागपुर को उसमें क्या कहा गया? कुकुट लड़ कहा गया, मुलुंड देश कहा गया, पुंडरिक देश कहा गया या नाग देश कहा गया है? फोको कवि में किस नाम से छोटा नागपुर को चर्चित है उसमें? तो आपको सही आंसर इसका बताना है, जल्दी से बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर। इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा, कुकुट लाड होगा। पहला ऑप्शन जो है वो आपका क्या है, सही है, कुकुट लाड, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, इकतीस नंबर क्वेश्चन में। हेनसांग ने अपने यात्रा वृत्तांत सी यू की में झारखंड किस नाम से चर्चित है? हेनसांग ने अपने यात्रा वृत्तांत सी यू की में झारखंड किस नाम से चर्चित है? सुनी कालाना, ठीक है, पहला ऑप्शन फोको कवि, किलो ना सुनी कालाना या उपरोक्त में से कोई नहीं। आपको सही आंसर बताना है कि हेनसांग ने अपने यात्रा वृत्तांत सी यू की में झारखंड किस नाम से चर्चित है। तो सही आंसर बताइए जल्दी से, क्या होगा इसका।
जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर। तो इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा, सी नंबर होगा, किलो ना सुनी कालाना। इसको साथ में क्या बोलते हैं हम लोग, इसको कर्ण सुवर्ण भी कहते हैं। यहाँ पर कर्ण सुवर्ण लिखते जो हम लोग हैं वो कर्ण सुवर्ण भी इसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। अब चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं बत्तीसवें नंबर में। मध्यकाल में रांची क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता था? मध्यकाल में रांची क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता था? कोकरा या खोखरा बोलिए, ठीक है, खरसावां राज, रामगढ़ राज या पोरहट राज। आपको सही आंसर इसका बताना है कि क्या होगा, जल्दी से बताइए। वीडियो को शेयर करते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आता है तो लाइक भी करिए। जल्दी से इसका आंसर बताइए, बत्तीस नंबर का आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा आपका, पहला ऑप्शन जो है वो इसका सही है, कोकरा या खोखरा जो है वो उस नाम से इसको जाना जाता था, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं तैंतीसवें नंबर में। छोटा नागपुर नाम कब से कब तक प्रयोग होता रहा? ये कब से कब तक नाम जो है वो छोटा नागपुर है वो प्रयुक्त प्रयोग होता रहा? सत्रह सौ तिरसठ से लेकर अठारह सौ तीस तक, सत्रह सौ पैंसठ से लेकर अठारह सौ तैंतीस तक, सोलह सौ अस्सी से लेकर सत्रह सौ पचासी तक, सत्रह सौ बयासी से लेकर, यहाँ पर थोड़ा गलत हो गया आंसर, यहाँ पर यहाँ पर लिख लीजिएगा नाइन्टी लिख लीजिएगा, ठीक है, सत्रह सौ नब्बे तक। तो आपको सही आंसर इसका बताना है, जल्दी से बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा आपका, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए आपका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर जो है वो बी नंबर है, सत्रह सौ पैंसठ से अठारह सौ तैंतीस में जो ये है ब्रिटिश शासन में जो है इसका छोटा नागपुर नाम जो है वो आपका यहाँ पर ब्रिटिश शासन इस टाइम जो था उस टाइम में छोटा नागपुर नाम यूज होता रहा उसका, ठीक है। अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं यहाँ पर संथाल परगना प्राचीन में किस नाम से जाना जाता था? नागखंड, पंचेत राज, खड़कडीहा राज या नारीखंड? आपको सही आंसर बताना है इसका क्या होगा, संथाल परगना प्राचीन में किस नाम से जाना जाता था? तो सही आंसर बताइए इसका क्या होगा। चौंतीस नंबर का सही आंसर क्या होगा? संथाल परगना प्राचीन में किस नाम से जाना जाता था? इसका सही आंसर जो होगा वो क्या होगा, नारीखंड। जो बाद में इसको फिर हम लोग क्या इसका नाम जानते थे, कांगचोल नाम से इसको जाना भी जाता था बाद में। अगले क्वेश्चन चलते हैं और ये आखिरी क्वेश्चन है। तो हम यहाँ पर क्वेश्चन बोल रहा है, ह्वेनसांग ने संथाल परगना को किस नाम से पुकारा था? संथाल परगना को ह्वेनसांग ने किस नाम से पुकारा था? फाह्यान से, की चिंग कोइलो से, इत्सिंग से या किलो ना सुनी कालाना से? आपको सही आंसर बताना है इसका कि क्या होगा सही आंसर। ह्वेनसांग ने संथाल परगना को किस नाम से पुकारा था? जल्दी से बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा।
जल्दी से बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर जो है वो बी नंबर होगा, की चिंग कोइलो जो है वो इसका संथाल परगना का नाम से पुकारा था इसको। ठीक है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए आपके कितने सही हुए हैं और कितने गलत हुए हैं। ठीक है, नीचे लिखिए कमेंट बॉक्स में आपके कितने सही और कितने गलत हुए हैं, इससे आपको पता चल जाएगा कि आपका कितने GK जो है वो स्ट्रांग है। ठीक है, और चैनल को अगर सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए और दोस्तों के साथ वीडियो शेयर ज़रूर करिए, ताकि दोस्तों के साथ पढ़िए, ग्रुप में पढ़िए, आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। डिस्कस करिए चीज़ों को, पॉइंट को डिस्कस करिए कि आपसे इससे आपका जो है कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो वीडियो को शेयर करिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपडेट्स मिलता रहेगा। तो अभी तक के लिए इतना ही, फिर हम अगले अपडेट्स कल जो है अगले सेट में हम लोग मिलेंगे। तो अभी तक के लिए इतना ही दोस्तों, कल फिर मिलते हैं, तब तक।